नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का पाथफाइंडर पर। So in a very very shocking development, Bangladesh के जो इंटरिम गवर्नमेंट के हेड हैं मिस्टर मोहम्मद Yunus, उन्होंने रिसेंटली एक इंटरव्यू में कहा है कि हम लोग Bangladesh में इलेक्शंस नहीं करवाने वाले हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये वाली जो हेडलाइन है, Bangladesh Yunus says no election before reforms. Now ये पढ़ने में लगता है कि ये पहले रिफॉर्म्स करेंगे और उसके बाद फिर इलेक्शंस को करवाएंगे, लेकिन जब दोस्तों इनसे एग्जैक्टली पूछा गया कि आप लोग इन इलेक्शंस को कब करवाने वाले हैं, तो इन्होंने साफ-साफ कहा कि कोई भी टाइम फ्रेम हम लोग इलेक्शंस के लिए अभी नहीं बता सकते हैं। And if this was not enough, इसके साथ ही में इन्होंने एक बहुत ही बड़ा कदम लिया है जिसमें कि ये Bangladesh के कॉन्स्टिट्यूशन को ही रिफॉर्म करने वाले हैं, बदलने वाले हैं। एंड उसके लिए उन्होंने एक nine member constitution reform commission को गठित किया है, जिसमें कि वेरी वेरी सरप्राइजिंगली जिस कमीशन को जो हेड कर रहे हैं, he is actually an American professor mister Ali Riaz, जिनके नेतृत्व के तहत इस पूरे के पूरे कमीशन को यहाँ पर बनाया गया है। एंड ये दोस्तों सरप्राइजिंग बन जाता है फॉर टू थ्री मेजर रीजंस। पहली बात, जब इस इंटरिम गवर्नमेंट को लाया गया था शेख हसीना की गवर्नमेंट हटने के बाद, तो कहा जा रहा था कि कुछ ही दिनों के लिए इंटरिम गवर्नमेंट होगी, जल्दी ही चुनाव करवाए जाएंगे सो that Bangladesh में डेमोक्रेटिक ट्रांजिशन हो सके। लेकिन वो तो डेफिनेटली हमें देखने को नहीं मिला है, बल्कि पिछले महीने की बात है, सितंबर 18 को जो Bangladesh की दूसरी एक पॉलिटिकल पार्टी है जिसको हम लोग बीएनपी के नाम से जानते हैं, उन्होंने भी धरना प्रदर्शन किया था Bangladesh में और उन्होंने भी Yunus सरकार से दोबारा इलेक्शंस को जल्दी करवाने की मांग करी थी, लेकिन उनकी डिमांड को भी इग्नोर किया गया है। एंड मोहम्मद Yunus के द्वारा पहले तो कहा गया है कोई टाइम फ्रेम नहीं, और अब कॉन्स्टिट्यूशन को भी बदलने के लिए एक रिफॉर्म कमीशन को स्थापित कर दिया गया है। बात करेंगे इन सभी डेवलपमेंट्स के बारे में, क्या-क्या चीज़ें Bangladesh में देखने को मिली हैं। ऑल्सो डिस्कस करेंगे किस तरीके से ये Yunus गवर्नमेंट की हिपोक्रेसी को एक्सपोज किया जा रहा है, वो भी हम लोग यहाँ पे चर्चा में लाने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा कि Unacademy के अब ऑफलाइन सेंटर्स बिहार की राजधानी पटना में, नई दिल्ली के करोलबाग एवं मुखर्जी नगर में एवं साथ में उत्तर प्रदेश के Prayagraj में भी आ चुके हैं। इन सभी सेंटर्स में दी हुई डेट्स के ऊपर आपके लिए जीएस बैचेस को शुरू किया जाएगा एंड जीएस बैचेस के साथ साथ आपको हमारे सेंटर्स में CSAT, essay writing classes, current affairs coverage जैसी सेवाएं भी अवेलेबल करवाई जाएंगी। फिर भी कोई डाउट है, मेंटरशिप की आवश्यकता है, तो आप लोग हमारे सेंटर को विजिट कर सकते हैं या फिर नीचे दिए गए इन फ़ोन नंबर्स पर फ़ोन भी कर सकते हैं। ऑल्सो फ्री study material प्राप्त करने के लिए आप लोग हमारी नई ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया गया है। All right, so directly coming to the interview जो कि मोहम्मद Yunus के साथ किया जा रहा था, उन्होंने साफ-साफ शब्दों में कहा है कि कोई भी टाइम फ्रेम हम लोग इलेक्शंस कंडक्ट करवाने के लिए नहीं दे सकते हैं। उन्होंने बल्कि ये कहा कि सबसे पहले Bangladesh के कॉन्स्टिट्यूशन में, Bangladesh के एडमिनिस्ट्रेशन में रिफॉर्म्स का होना ज़रूरी है और अगर मैं आज बिना रिफॉर्म्स के इलेक्शंस को करवाऊंगा तो उसका Bangladesh की गवर्नमेंट को, Bangladesh की कंट्री को कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला है। बल्कि इन्होंने इसी इंटरव्यू में शेख हसीना को और उनकी सरकार के ऊपर कई सारे आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि जब शेख हसीना के खिलाफ प्रोटेस्ट चल रहे थे उसमें 600 से भी ज़्यादा लोगों की मृत्यु हुई है, जिसमें कि उन्होंने कहा कि ये यूएन रिपोर्ट के द्वारा ही इस आंकड़े को पेश किया गया। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि शेख हसीना के प्रशासन के तहत इन्होंने कोर्ट्स को और इवन सिविल सर्विसेज को पॉलिटिसाइज किया हुआ था एंड जो भी इलेक्शंस होती थी जब उनका राज चल रहा था तो इलेक्शंस भी एक तरफा होती थी। एंड साथ में इन्होंने कहा कि इसीलिए क्योंकि सिस्टम बहुत टूटा हुआ था तो आज की डेट में उन सारे डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस को रिस्टोर करना इनके लिए एक बहुत ही चैलेंजिंग टास्क बन चुका है। इन्होंने बल्कि ये भी कहा कि जो कंट्री इनको सौंपी गई थी Bangladesh, उसका कंप्लीट सिस्टम ब्रेकडाउन हो चुका था एंड इसीलिए उसको एक कॉम्प्रिहेंसिव ओवरहॉल की ज़रूरत है। अदरवाइज़ अगर बगैर ओवरहॉल के अभी इलेक्शंस करवाए जाएंगे तो हो सकता है कि Bangladesh फिर से कहीं ऑटोक्रेटिक कंट्री ना बन जाए। नाउ दोस्तों, ये यहाँ पर एक बहुत ही हिपोक्रिटिकल चीज़ क्यों बन जाती है, because अगर आप ध्यान से देखें जब से शेख हसीना की सरकार गिरी है और जब से Yunus की हमें सरकार देखने को मिली है, ऑलमोस्ट हमें सिमिलर चीज़ें देखने को मिल रही हैं जिसके आरोप इन्होंने शेख हसीना के ऊपर लगाए थे। आप देखिए जब से ये पावर में आए हैं, सबसे पहले तो जो भी शेख हसीना की गवर्नमेंट में काम करने वाले सीनियर लोग थे, सीनियर नेता थे, कई सारे लोग जो कि अवामी लीग के लॉयलिस्ट नेता माने जाते थे, उनको हिरासत में लिया गया। आप लोग यहाँ पे देखिए, ये खबर भी सामने आई थी कि Bangladesh में एक तरीके से विजिलेंटे जस्टिस चल रहा है, जिसमें कि जो Yunus सरकार है जिसको मन चाहे उसको डिटेन कर लेती है। इतना ही नहीं, इन्होंने जब से सरकार गिरी है कम से कम 25 से भी ज़्यादा पत्रकारों को इन्होंने हिरासत में ले लिया है और इन्होंने ये कहा है कि इन पत्रकारों को हिरासत में इसलिए लिया जा रहा है because जो प्रोटेस्ट चल रहे थे उन प्रोटेस्ट को शुरू करवाने में कहीं ना कहीं इन पत्रकारों का हाथ था। और अब आप ध्यान से देखिए कि इवन जो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के नाम से इंटरनेशनल लेवल की एक एनजीओ है, उसने भी इस चीज़ की बहुत ज़्यादा निंदा करी है। उन्होंने कहा है कि जो रिपोर्टर्स को अरेस्ट किया जा रहा है, ये एक सिस्टमैटिक जुडिशियल हरासमेंट है जो कि Bangladesh की Yunus गवर्नमेंट कर रही है। आप लोग यहाँ पे खबर भी देख सकते हैं कि पॉलिटिकल क्राइसिस के चलते जो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स हैं उन्होंने इंटरिम गवर्नमेंट से कहा कि प्लीज़ जर्नलिस्ट को प्रोटेक्ट कीजिए, लेकिन इसके जवाब में मिस्टर Yunus क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि उनको मीडिया फ्रीडम चाहिए थी, इसीलिए उन्होंने जर्नलिस्ट को अरेस्ट कर लिया है। This is really, अब इसके ऊपर तो कुछ भी कहना इम्पॉसिबल है कि जब आप पुरानी गवर्नमेंट के ऊपर आरोप लगा रहे थे लेकिन खुद भी उसी तरीके से आपने प्रशासन को अपने हाथ में लिया हुआ है और अपने हिसाब से सिविल सर्वेंट्स को, जर्नलिस्ट को और नेताओं को अरेस्ट कर रहे हैं। सो ऑब्वियसली ये बिल्कुल आपकी हिपोक्रेसी को ही दर्शाता है। And if this was not enough, उन्होंने अपनी इंटरिम गवर्नमेंट के थ्रू कॉन्स्टिट्यूशन रिव्यू पैनल को भी फॉर्म किया है। आप लोग देखिए, एक nine member constitution review commission को बनाया गया है जो कि कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन को रिव्यू और इवैल्यूएट करेगा एंड नेसेसरी रिफॉर्म्स को भी रिकमेंड करेगा। अब इसमें दो तीन बातें बहुत सरप्राइजिंग सामने आती हैं। पहली बात, इस पर्टिकुलर कमीशन को हेड कौन कर रहा है? He is actually Bangladeshi born एक इंसान है जो कि अमेरिका में प्रोफेसर हैं, मिस्टर अली रियाज। इनको दोस्तों ये वाला जो काम है वो यहाँ पे सौंपा गया है। आप लोग देख सकते हैं ये यूएसए की इलिनॉय स्टेट यूनिवर्सिटी में एक डिस्टिंग्विश्ड प्रोफेसर हैं। दूसरी बहुत सरप्राइजिंग बात, एक पूरी कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन रिफॉर्म कमीशन में जिसमें कि नाइन मेंबर्स देखने को मिलते हैं, एक स्टूडेंट रिप्रेजेंटेटिव को इंक्लूड किया गया है। Now again ये सुनने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन सवाल ये खड़ा होता है कि जो ये स्टूडेंट रिप्रेजेंटेटिव है, क्या इनके पास इतना एक्सपीरियंस है कि ये इस कॉन्स्टिट्यूशन रिफॉर्म कमीशन का हिस्सा होना चाहिए थे? और भी कई सारे सवाल हैं जो कि यहाँ पर उठाए गए हैं, लेकिन ये दो प्रमुख लेवल पे क्वेश्चंस हैं जो कि यहाँ पे रेज किए गए हैं। एंड ऑब्वियसली कहने के लिए मैंडेट बोला गया है कि ये वाला जो रिफॉर्म कमीशन है ये इफेक्टिव डेमोक्रेसी के लिए, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी के लिए काम करेगा, सो that हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन में वैसे ही सुधारों को ला सकें। एंड अगेन केवल इतना ही नहीं, इसके पिछले महीने बारह सितंबर को इसी Yunus गवर्नमेंट के द्वारा छः और कमीशंस को बनाया गया था, जिसके माध्यम से ये Bangladesh की judiciary, election system, administration system, police, anti corruption commission को भी रिफॉर्म करने के लिए अलग-अलग कमीशंस को स्थापित किया गया था। नाउ ये पूरा का पूरा जो सिस्टम यहाँ पे Yunus गवर्नमेंट के द्वारा शुरू किया गया है, ऑब्वियस सी बात है कि इसके खिलाफ फिर से Bangladesh में प्रोटेस्ट खड़े हो सकते हैं। इसके पहले भी हमने देखा था बीएनपी के द्वारा, जो बांग्लादेशी नेशनलिस्ट पार्टी है, उनके द्वारा अठारह सितंबर को प्रोटेस्ट को स्टेज किया गया था। आप लोग यहाँ पे देखिए बहुत सारे सपोर्टर्स थे जो कि बांग्लादेशी नेशनलिस्ट पार्टी के नेताओं की फ़ोटोज़ को लेकर Bangladesh की सड़कों पर, इवन Yunus की, Yunus, मोहम्मद Yunus जहाँ पे रहते हैं वहाँ पर उनके घर के बाहर जाकर के भी इन्होंने इलेक्शन प्रोटेस्ट किया था कि हमें जल्दी से इलेक्शन चाहिए। और इवन जो बांग्लादेशी नेशनलिस्ट पार्टी के लीडर्स हैं इन्होंने भी ये कहा कि हम लोग भी सुधार चाहते हैं, लेकिन सुधार तभी होने चाहिए जब Bangladesh में एक डेमोक्रेटिक तरीके से इलेक्शन हो और उसके बाद जो नई पार्टी आएगी वही यहाँ पे सुधारों को कैरी आउट कर सकेगी। और इन्होंने दोस्तों रीजनिंग भी यहाँ पे दी थी। इन्होंने कहा था कि सेम कहानी Bangladesh में 2006 में हुई थी, तब भी एक केयर टेकर गवर्नमेंट आई थी, तब उन्होंने तीन महीने के अंदर अंदर चुनाव करवाने थे लेकिन उन्होंने चुनाव नहीं करवाए, कम से कम दो साल तक सत्ता में रहे और जब वो दो साल तक सत्ता में रहे उसके बाद सब कुछ होने के बाद अल्टीमेटली हसीना की ही गवर्नमेंट वापस पावर में आ जाती है, जो कि अगेन इनको लगता है कि अगर सेम प्रॉब्लम आज Yunus गवर्नमेंट करेगी तो फिर से ये Bangladesh के लिए प्रॉब्लमेटिक खड़ा हो सकता है। देखते हैं आगे जाके क्या होता है, लेकिन I personally think जो ये स्टेप्स यहाँ पे Yunus गवर्नमेंट के द्वारा लिए गए हैं ये बहुत ज़्यादा वेलकमिंग स्टेप्स नहीं हैं, जिसका कि बैकलैश हमें फिर से Bangladesh में देखने को मिल सकता है। बाकी दोस्तों आपकी जो भी राय है हमें डेफिनेटली बताएं कमेंट सेक्शन में। Thank you so much for listening, stay tuned and.